इस video में मैं आपको बताऊंगा कुछ चीजें जिनसे आप boxing में सांस बेहतर लेते हुए रिलैक्स रह पाओगे। मानो या ना मानो, मुझे पता है कि boxing में सांस लेने की तरकीब सबसे मुश्किल चीज है किसी को भी सिखाने के लिए। मुझे भी काफी साल लग गए boxing में सही से सांस लेने में, हैवी बैग्स पर। और ये इसलिए इतना जरूरी है क्योंकि आप अगर सही से सांस नहीं ले रहे हो, आप अपनी एनर्जी बहुत ही जल्द उड़ा दोगे। मेरा नाम है Tony Jeffries, ओलंपिक में ब्रॉन्ज पदक, सात बार राष्ट्रीय चैंपियन, यूरोपियन चैंपियन, पूर्व अपराजित बॉक्सर। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप सीटी मार पाते हो boxing करते समय अच्छे स्पीड और फॉर्म और तकनीक के साथ, आपको पता है आप रिलैक्स रह सकते हो boxing में। इस तरह सांस लेना, ये तो हम रोज करते हैं ना बिना सोचे वो भी, तो ये boxing में इतना मुश्किल क्यों है? शायद इसलिए क्योंकि हम इसे बिना सोचे करते हैं। लोग सोचते हैं अगर आपने जोर से मारना हो तो सांस रोकनी पड़ती है।
Intense.
सच्चाई बिल्कुल उल्टी है। आपने पंचेस में और पावर लाने के लिए आपको ठीक से सांस लेना होगा और स्पीड लाने के लिए पंचेस में आपको सांस ठीक से लेना होगा। पूरा राउंड टिकने के लिए सही से सांस लेना होगा और अगर आप सांस रोक लो दो या तीन मिनट के लिए, आपको उतना ही इसका असर पड़ेगा एनर्जी गिर के और थकने के बाद। मैंने हजारों लोगों को boxing सिखाया है और हजारों को यह सिखाया है कि boxing कैसे सिखाते हैं। एक गलती जो मैं बहुत देखता हूं वो है हट्टे कट्टे लोग जिम में आकर बैक पर जाते हैं, सांस रोकते हुए
Breath, and they'll be
back पर कुछ करते रहते हैं और तीस सेकंड में ही
later.
उनकी सांस निकल जाती है, हाल खराब। जब मैं उनको सिखाऊं जिनको इसमें दिक्कत है, सेशन के शुरुआत में पहले वार्म अप, फिर सेशन शुरू होने पर मैं उन्हें रिंग में शैडो boxing करवाता हूं। पर शुरू शैडो boxing में हाथ नीचे रखते हुए, हाथ नीचे रखकर बस फुटवर्क पर काम कराता हूं, मूव करते हुए बस अच्छे फॉर्म और फुटवर्क पर ध्यान देते हुए।
Moving around, working on good form and footwork.
आप सोचोगे भाई क्यों भाई, तुमने ही तो कहा था ना हाथ हमेशा ऊपर रखो। हाँ भाई, हाथ ऊपर ही रखने हैं ज्यादातर, पर जब हाथ ऊपर हो लोग सख्त हो जाते हैं, जब हाथ नीचे हो ऐसे हिलते हुए सांस लेते हुए टाइट होना मुश्किल है, सांस रोकना भी मुश्किल है इस पोजीशन में। इससे उन्हें आदत लगवा दो मूव करते रहने का। अब ये तीस सेकंड होने के बाद ऐसे हिलते हुए रिलैक्स रहते हुए अब करवाता हूँ सेम चीज हाथ ऊपर रखकर। अब मैं बहुत रिलैक्स्ड हूँ, मैं रिलैक्स रहते हुए अच्छे से सांस ले पा रहा हूँ, कोई पंचेस नहीं, बस हाथ ऊपर, कोई पंचेस नहीं, बस मूवमेंट की आदत डाल रहा हूँ। आपको जितना चाहिए आप ये कर सकते हो। अब ये होने के बाद हम थोड़े सिंगल जैब्स मारेंगे हर पंच के साथ सांस छोड़ते हुए। हम 50 टू 80% स्पीड पे इसे करेंगे, पूरा स्पीड नहीं, बस रिलैक्स रहते हुए जैब करना है।
Just with the jabs. Moving, exhaling with a Punches, still super relaxed.
अब मैं इस्तेमाल करूंगा दोनों हाथों का। जो भी पंच मारोगे मारो 50 टू 80% में, स्पीड से हर पंच के साथ सांस छोड़ते हुए। अब ये करते हुए देखो मैं Relaxed हूं, हाथ नीचे रखने जितना ही Relaxed हूं।
Breathing.
अब मैं लेके आऊंगा हेड मूवमेंट, कुछ ऐसे। अब यहां से हम जोर बढ़ा सकते हैं। अब सोच सकते हो रिलैक्स रहने के बारे में, ऐसे ही पर अब जोर बढ़ाएंगे। 80% को कर दो 100%।
Then speed. Staying relaxed.
तो ये थे कुछ tips boxing me saas lene के। अगर आपके कोई सवाल हो तो कमेंट्स में जरूर पूछिए। क्या boxing में कुछ है जिसमें मेरी मदद चाहिए वो भी बताइए। मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूं और हर तरह से आपकी मदद करना चाहूंगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस video को लाइक। देखने के लिए शुक्रिया।